नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं विजय। बच्चों आज हमारा घात श्रेणी हल का तीसरा लेक्चर है। आज हम फ्रोबेनियस श्रेणी के बारे में भी बात करेंगे। आपको हम बताएंगे प्यारे बच्चों कैसे क्वेश्चन को साधारण श्रेणी से, जो कि आपको बताया गया उससे, और कैसे क्वेश्चन को फ्रोबेनियस श्रेणी से हल करते हैं। आइए इसी के बारे में जानकारी लें, देखें आपको क्या मिलता है। तो बच्चों पहले थोड़ा डेफिनेशन पर फोकस करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन शुरू करेंगे। ये देखिए विश्लेषिक फलन, हम विश्लेषिक किसको कहेंगे? कोई फलन f x, x is equal a पर विश्लेषिक या नियमित रेगुलर या फिर होमोमॉर्फिक कहलाता है यदि इसे टेलर श्रेणी के रूप में क्या कर सके, प्रसार कर सके। इसको टेलर श्रेणी के रूप में प्रसार इसका संभव होना चाहिए। आपको पता है टेलर श्रेणी क्या होता है? टेलर श्रेणी आप जानते हो, f x plus h, f x plus x, है ना, h f dash x plus h square upon two factorial f double dash x, यानी इस ढंग से इसको क्या कर सके, प्रसार कर सके, जो किसी भी, है ना, साम, माने कोई बिंदु के किसी सामीप्य में क्या होना चाहिए, वैध होना चाहिए, है ना, ये मान्य होना चाहिए प्यारे बच्चों। इसी को अदर वर्ड में, दूसरे शब्दों में कहा गया कि फलन f x x is equal a पर विश्लेषिक कहलाएगा यदि यह बिंदु x is equal a के किसी सामीप्य में एक मानी फलन हो। एक मानी मतलब केवल वन वैल्यू, है ना, एक मानी फलन, और x is equal a पर अनंत बार अवकलनीय हो, ठीक है, एक मानी फलन हो। तो बच्चों ये सब डेफिनेशन से हमको कोई मतलब नहीं, हम लिखवा जरूर देते हैं, हम आपको टेक्निक बताने वाले हैं जिससे आपको पहचान आ जाएगा कि किसको हमको फ्रोबेनियस से करना है और किसको सिंपल श्रेणी से करना है, ठीक है। कुछ कुछ जानकारी जरूर रखना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक होता है साधारण या विचित्र बिंदु। एक बिंदु x is equal a पर अवकल समीकरण का एक साधारण बिंदु कहलाएगा यदि गुणांक px और qx x is equal a पर विश्लेषिक हो। अब देखो ये px और qx को विश्लेषिक होना चाहिए बोल रहे हैं, तो px और qx विश्लेषिक कैसे हुआ?
यानी वह क्या होना चाहिए, टेलर श्रेणी के प्रसार उसमें संभव होना चाहिए, तभी तो विश्लेषिक होगा। ठीक है, ये देखिए ये दोनों क्या होगा, विश्लेषिक होगा, तभी हम इसको साधारण बिंदु कहेंगे। किसको, x is equal ए को। ध्यान रखिएगा। आइए आगे बात करते हैं, नियमित या अनियमित। नियमित किसको कहेंगे? अवकल समीकरण y double dash p x y dash plus q x y is equal zero की एक विचित्र विचित्रता x is equal a पर नियमित कहलाती है। यदि x minus a p x और x minus a square q x बिंदु x is equal a पर विश्लेषिक हो, फिर विश्लेषिक आ गया है ना, एक प्रसार कर सकते हैं, अन्यथा ये अनियमित विचित्रता कहलाएगा, याद रखिएगा। अब आता है ये फ्रोबेनियस श्रेणी। बच्चों फ्रोबेनियस श्रेणी कैसे क्वेश्चन में आपको सॉल्व करना है भाई, सिंपल बता देता हूं मैं, आप देखने से पहचान आ जाएगा। यदि आपके पास y डबल डैश है तो y डबल डैश के साथ कोई ना कोई x एक्स स्क्वायर लगा रहेगा या फिर x y डैश ऐसा रहेगा, इसी में हमको देखना है। यदि ऐसा रहेगा तो फ्रोबेनियस नहीं लगाएँगे, याद रखिए। इसके साथ वन माइनस एक्स स्क्वायर रहेगा तो फ्रोबेनियस नहीं लगेगा। केवल x की बात कर रहा हूं, केवल x की बात कर रहा हूं, तभी हम फ्रोबेनियस लगाएँगे, अदरवाइज बिल्कुल भी नहीं लगाएँगे। यहां पर x is equal zero एक साधारण बिंदु होगा इसके लिए, ये फ्रोबेनियस से नहीं बनेगा। तो बच्चों कहा गया फ्रोबेनियस प्रारूप x power rho summation n is equal zero to infinity a n x power n, जहाँ a not is equal a naught not is equal zero होना चाहिए, ए जीरो जो है जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, नॉट इक्वल जीरो होना चाहिए। ठीक है बच्चों, अब देखिए अंतर क्या हुआ, यहां पर हमने x पावर n के साथ में x पावर रो को गुना कर दिया, अब बन गया summation n is equal zero to infinity a zero है ना, सॉरी ए एन एक्स के पावर रो प्लस एन, जहाँ a zero not is equal कितना जीरो है। प्यारे बच्चों हम इसी को फ्रोबेनियस श्रेणी कहेंगे, या तो इस फॉर्म में लिखिएगा या फिर इस फॉर्म में लिखिएगा।
कैसे क्वेश्चन को फ्रोबेनियस से बनाना है समझ में आ गया। Y डबल डैश के साथ x, x square, x cube, यही सब गुना होना चाहिए, याद रखिएगा। या y डबल डैश के साथ नहीं है, y डैश के साथ है तो भी चलेगा, लेकिन दोनों में से किसी ना किसी में होना चाहिए। Y के साथ गुना होगा x तो उसको नहीं कहेंगे। आपने एक पाया है, इसके पहले आपने सॉल्व किया d square x square d square y upon d x square plus x y is equal zero, तो ये साधारण बनेगा। इसके साथ गुना की बात नहीं कर रहा हूं मैं, हम x डैश और y डबल डैश के साथ गुना की बात कर रहे हैं, ये हम देखेंगे, पहचानेंगे। बात समझ में आ रहा है? आइए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रोबेनियस समझ गए, जब भी इस ढंग से आएगा तो हम y is equal summation n is equal zero to infinity a n x power rho plus n a zero या a naught not is equal zero write करेंगे, इसी को लेकर के सॉल्व करेंगे। आगे हम प्रोसीजर भी बताएंगे प्यारे बच्चों, सब समझ में आना है। चलिए अब देखिए, एक होता है फुक्सियन अवकल समीकरण। ये फुक्सियन अवकल समीकरण किसको कहते हैं? एक अवकल समीकरण फुक्सियन कहलाता है यदि इसकी सभी विचित्रताएं नियमित है, जैसे कि आगे चलकर बेसल समीकरण, लेजांड्रे समीकरण, ये जो भी पढ़ोगे ये सभी फुक्सियन अवकल समीकरण कहलाएगा। बेसल का समीकरण आप पढ़ोगे आगे चलकर x square y double dash x y dash plus x square minus n square y is equal zero, x is equal zero पर नियमित है। लेजांड्रे या लेजांड्रे इक्वेशन समीकरण one minus x square y double dash two x y dash plus n n plus one y is equal zero x is equal zero पर साधारण बिंदु और x is equal minus one one और इन्फिनाइट पर नियमित विचित्रताएं। तो ये सब आगे चल करके नया चैप्टर इसके बाद आएगा बेसल वाला, उसके बाद आएगा लिजेंड्रे, उसके बाद एक और चैप्टर है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो बस इसी ढंग से इसको हमको करते चलना है, आगे बढ़ना है। देखो अब फ्रोबेनियस को कैसे हल करेंगे, थोड़ा प्रोसीजर बता देता हूं मैं। सपोज हमको दिया, देखिए x square y double dash, ये x p x y dash और क्यू एक्स वाई, ये पी एक्स और क्यू एक्स क्या है, टेलर श्रेणी वाला प्रसार वाला है। यदि x इज इक्वल जीरो पर नियमित विचित्रता है तथा यदि पी एक्स और q x x is equal zero पर विश्लेषिक है तो हम फ्रोबेनियस श्रेणी y is equal summation n is equal zero to infinity n x power rho plus n लेंगे और क्वेश्चन जो दिया है उसके अनुरूप इसको अवकलन करेंगे प्यारे बच्चों।
अवकलन करेंगे, y dash y double dash y का मान वापस रखेंगे उसी इक्वेशन में, और सबसे पहला काम रो का मान निकालना। वहां पर जो भी रहेगा न्यूनतम घात के पद के गुणांक को जीरो के बराबर रखेंगे। यहां पर देखिए ये मान रखने के बाद x के ये न्यूनतम घात के पद, x के न्यूनतम घात के पद अर्थात x power rho minus one का गुणांक, या फिर निम्नतम में मान लो x पावर रो है, हम लोग देखेंगे सबसे कम वाला घात कौन है, उसको जीरो के इक्वल रखेंगे पूरे पद को, या फिर directly x power rho minus one के गुणांक को, कोफिशिएंट को जीरो के बराबर रखेंगे और रो का मान निकालेंगे प्यारे बच्चों। अब रो का मान मान लेते हैं रो वन और एक rho is equal rho two मिला। यह रो दो तीन तरीके से हो सकते हैं, या तो दोनों नॉट इक्वल होगा, या तो दोनों बराबर होगा, या तो दोनों, है ना, वहां पर देखेंगे rho one minus rho two पूर्णांक है कि नहीं है, धन पूर्णांक है कि नहीं है, यह भी चेक किया जाएगा। तो यहां पर केसेस जो बनेगा, ठीक है, देखेंगे। अब ये हम रो का मान निकाल लिए, इसके बाद क्या करेंगे, हम लोग x के विभिन्न गुणांकों को शून्य के बराबर रखेंगे। X के विभिन्न गुणांकों को शून्य के बराबर रखेंगे। आपको वहां पर मान लो x के पावर n दिया है, x power n minus one दिया है, तो कोई भी को इक्वल करो और जीरो के बराबर रखो, और यहां पर आप पुनरावृत्ति संबंध प्राप्त करो, या तो a n में लाओ या a n plus one या a n plus two में लाओ, और यहां पर n is equal zero one two three four रख करके a zero a one a two a three dash dash and so on का मान निकालो प्यारे बच्चों। सब मान निकल गया तो हमने जो समीकरण माना है फ्रोबेनियस श्रेणी उसमें रख देना है, और उसके बाद रो का मान रखेंगे। अब देखो रो का मान कहां से, कहां से कैसे करना है, स्थितियां क्या निर्मित होगा। यदि हमको rho one minus rho two not equal zero मिला, न तो ये शून्य है न ही धन पूर्णांक, ध्यान देना, तो हम rho is equal rho one एक हल में निकालेंगे और rho is equal rho two रखकर दूसरा हल निकालेंगे। दो हल निकलेगा हमको, मिलेगा, जब दोनों अलग अलग वैल्यू है, डिफरेंट वैल्यू है।
यदि दोनों बराबर है, ध्यान देना, दोनों बराबर है तो भी दो वैल्यू निकलेगा। पहला तो जो समीकरण में रखेंगे ना उसमें रो का मान रख देंगे, हमको मिल जाएगा। और दूसरा रो का मान, भाई वही उसी मान को रखेंगे तो वही मान मिलेगा, लेकिन हमको तो दो हल चाहिए, तो इसके लिए दूसरा के लिए क्या करना, आप यहां पर देखिएगा, यदि बराबर है तो y2 is equal, ध्यान देना है उस समय हम बताएंगे, और y2 is equal y1 log x plus, यहां पर हम रो रो रहता है तो हमने माना है अल्फा, तो अल्फा लिख दिए, x power alpha summation n is equal zero to infinity, हम ए एन जो पाए रहेंगे उसका रो के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे, आंशिक अवकलन करने के बाद रो इज इक्वल अल्फा रखेंगे और इस तरीके से दूसरा समीकरण हमको मिल जाएगा। यहां पर पूर्ण हल के लिए आप इन दोनों को जोड़ेंगे, A Y one plus B Y two, ये कंप्लीट सॉल्यूशन होगा, दोनों को रख दीजिएगा। तीसरा स्थिति बताया कि rho one minus rho two is equal n एक धन पूर्णांक मिला, तो ये स्थिति निर्मित होगा। वाई वन के लिए डायरेक्टली आ गया rho is equal rho one, और वाई टू के लिए आप क्या करो, इसका डिफ्रेंशिएट करो तो आपको फॉर्म मिलेगा ऐसा, del y upon del rho, rho is equal कितना है, ये रो टू है, रो टू है, तो a y one log x plus x rho two summation n is equal zero to infinity del a n upon del rho, rho is equal rho two, और इसका सॉल्यूशन ये इस तरीके से मिलता है। तो बच्चों ये कब समझ में आएगा, अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा है मेरे को मालूम है, लेकिन इसको बताने का मकसद क्या है, जब हम क्वेश्चन सॉल्व करने चलेंगे तो उस समय दिमाग में आते जाएगा कि सर ऐसे बताए थे, वैसे बताए थे, इसीलिए पहले ही है ना पिक्चर देखते हो तो ट्रेलर से ही पता चल जाता है कि पिक्चर में क्या होने वाला है, होता है कि नहीं होता है। वैसी है ये हमने ट्रेलर दिखाया, अब पिक्चर दिखाएंगे। चलिए आइए बात करते हैं प्यारे बच्चों, है ना, आगे देखते हैं, पूरा समझ में आएगा हंड्रेड परसेंट, बहुत बढ़िया लगेगा। पहला क्वेश्चन की बात करते हैं। अवकल समीकरण हमको क्या दिया है देखिएगा, two minus x square d square y upon d x square plus two x. ये देखो बच्चों, यहां पर देखो, ध्यान दीजिएगा, इसको देखिए, मैंने कहा था यहां पर केवल x या एक्स स्क्वायर होना चाहिए, यहां पर टू माइनस एक्स स्क्वायर है, तो ऐसे केसेस में समीकरण एक में x is equal zero क्या होगा, साधारण बिंदु होगा, बस डायरेक्ट लिख दीजिएगा। अब जब साधारण बिंदु है तो ये फ्रोबेनियस से नहीं बनेगा, नॉर्मल से बनेगा, सिंपल से बनेगा। मान लो घात श्रेणी हल फिर वही मानेंगे summation n is equal zero to infinite a n x power n, ये समीकरण नंबर दो। अब देखो बच्चों, यहां पर फ्रोबेनियस क्यों नहीं आया? इसके पहले वाले भी पांच क्वेश्चन आपने देखा है, उसमें भी देख लीजिएगा, वो डिफरेंट है, इसके साथ किसी का भी एक्स का एक्स स्क्वायर का गुना नहीं है। यहां पर तो है, इससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहां पर भी होना चाहिए था, या नहीं होता तो ये हट जाता, केवल यही रहता तो हम डायरेक्ट फ्रोबेनियस ले लेते। अब यहां पर क्या करेंगे, समीकरण दो का। अब देखो बच्चों, मैंने ये भी बताया था कि y is equal a zero a one x plus a two x square plus a three ऐसा करके बना सकते हो, इसको भी बना सकते हो। मैं इसको डायरेक्टली इन लेकर के बनाऊंगा। सॉरी बच्चों, हमारा तबीयत ठीक ही नहीं हो रहा है बच्चों, क्या करें। समीकरण दो का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, चलो करते हैं, इसी से बनाते हैं, आज देखते हैं। Y dash summation n is equal zero to infinite a n n x power n minus one, y double dash निकालिएगा, a n n n minus one. यहां तक समझ में आया बच्चों? अब हम क्या करेंगे, y dash y dash sorry y y dash y double dash का मान समीकरण एक में रखेंगे, y y dash वा मान समीकरण एक में रखने पर। देखिए बच्चों, आप यहां पर ऐसा नहीं करके आप y a zero a one x a two x square को डिफरेंशिएट करके भी बना सकते हो, जैसे कि इसके पहले आपने बनाया है। हम इसको इसी में बना के आपको बताते हैं, इसके लिए पुनरावृत्त संबंध ज्ञात कर लेंगे और ये भी इजी होता है। वहां पर n is equal zero one two three four five dash dash and so on रखिएगा, आपको सब मिल जाना है प्यारे बच्चों। आइए बात करेंगे। सबसे पहला हमारे पास है टू माइनस एक्स स्क्वायर, देखते जाइएगा। Summation n is equal zero to infinite a n n n minus one x power कितना, एन माइनस वन प्यारे बच्चों। अब सेकेंड हमारे पास क्या है भाई, टू एक्स है, रखिएगा summation n is equal zero to infinite a n n x power n minus one. ये देखो गड़बड़ किया ना यहाँ पर, एन माइनस टू आएगा भाई, ये गड़बड़ किए हो आप।
हम्म, गड़बड़ है प्यारे बच्चों, दो बार किए है ना भाई, एन माइनस टू आएगा। ये हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट हमारा क्या है, minus two y, summation n is equal zero to infinite. मैंने सबको रख दिया। अब हम लोग क्या काम करेंगे भाई, जो भी x का गुना है उसको पहले करते हैं, ब्रैकेट ओपन करते हैं। आइए देखें, तो पहले मैं इसके साथ लेता हूं, कितना हो जाएगा इसका, two summation n is equal zero to infinite a n n n minus one x power n minus two. पहले टू के साथ किया, अब एक्स स्क्वायर का करेंगे तो भाई एक्स स्क्वायर जाएगा तो एक्स पावर एन होगा कि नहीं होगा, माइनस हुआ प्यारे बच्चों n is equal zero to infinite, अभी तो रखिएगा इसको, ए एन यहां पर हुआ एन एन माइनस वन और ये एक्स पावर एन हो गया। क्यों हुआ, ये देखो एक्स स्क्वायर और ये देखो x power n minus two, दोनों को जोड़िएगा, यदि आधार बराबर है तो घात आपस में जुड़ जाता है प्यारे बच्चों। ये दोनों आपस में two plus n minus two होगा। समझते जाइए, है ना, आराम से समझते हैं प्यारे बच्चों, भले एक दिन में एक क्वेश्चन होगा, टेंशन नहीं है, ठीक है। देखते जाइए, आपने टू किया, इसके साथ मल्टीप्लाई किया, आपने एक्स स्क्वायर किया, इसके साथ मल्टीप्लाई किया, आपको मिल गया, इसका हो गया। अब ये देखिए प्यारे बच्चों, यह एक्स इसमें जाएगा तो हम प्लस क्या करते हैं बच्चों, आ, समेशन टू को बाहर रख दें, रख दो भाई, समेशन एक्स जाएगा, एड करेगा इसको, एक्स पावर एन होगा, और minus two summation n is equal zero to infinite a n x power n is equal कितना हो गया, जीरो। अब बच्चों ये अलग फैमिली हो गया और ये वाला जो है तीनों एक ही परिवार के हो गए हैं। कैसा परिवार, एक्स पावर एन फैमिली। बात समझ में आ रहा है? तो ये जो परिवार के सदस्य हैं एक जगह कलेक्ट करते हैं, एक जगह इकट्ठा करते हैं उसको। आओ इसको देखते हैं प्यारे बच्चों, ये देखिएगा, मैं ले लेता हूं इधर। पहला हुआ two summation n is equal zero to infinite a n n n minus one x power n minus two, ठीक। फिर माइनस क्या करते हैं, summation a n x power n तो सभी में है, कॉमन निकाल लो, summation n is equal zero to infinite a n x power n. अब बचा क्या इसके अंदर, यहां पर देखिए माइनस तो ले लिया हूं मैं इसमें, माइनस नहीं लेना है तो अंदर कर देंगे, प्लस कर देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, रहने देते हैं, अभी माइनस ही रहने देते हैं, फिर ये माइनस प्लस हो जाएगा। यहां पर बचा एन एन माइनस वन, ध्यान देते जाना बच्चों, एन एन माइनस वन इसके लिए है, इसी के लिए है ये। मैंने माइनस कॉमन निकाला समझो, तो ये माइनस हो जाएगा और माइनस जो है प्लस हो जाएगा, तो यहां पर कितना आएगा माइनस टू एन प्लस कितना हो गया टू, ये देखिएगा इज इक्वल हो गया प्यारे बच्चों जीरो। तो two summation n is equal zero to infinite n n minus one x power n minus two plus, ये देखिए माइनस, यहां पर देखिएगा यदि मैं टू कॉमन निकालूं तो एन माइनस वन होगा और एन माइनस वन कॉमन निकालूं, देखो कैसे होगा बोल रहा हूं मैं, ये देखो ये टू कॉमन निकला, यानी समझिए n minus one minus two common n minus one, ये हो गया। तो यहां पर हम इस पूरे को, अब मैं उस पार लिख देता हूं बच्चों, जगह कम बन रहा है, two summation n is equal zero to infinite a n n n minus one x power n minus one लिख दिया पहला, सॉरी एन माइनस टू है बच्चों, फिर गड़बड़ कर रहा हूं मैं, ध्यान देना भाई, n minus two n minus one कौन सा है, और ये एक्स पावर एन वाला देखो, इन दोनों में एन माइनस वन कॉमन आया, एन माइनस टू बचा, तो minus summation n is equal zero to infinite a n n minus one हुआ और ये एन माइनस टू हुआ, और एक्स के पावर कितना एन इज इक्वल जीरो। यहां तक पहुंच गए। अब हम लोग क्या काम करेंगे, एक्स के समान घात, एक्स के समान घात के पदों के गुणांकों की क्या करेंगे, तुलना करेंगे, या एक्स के समान घात के है ना गुणांकों की तुलना करेंगे। आइए, तो समान घात बनाना है मुझे, मान लो ये देखो एक्स पावर एन बनाना है, एक चीज ध्यान देना है, यहीं पर ध्यान देना है आपको। तो यहां पर एक्स पावर एन बनाने, देखो भाई आपके पास n is equal zero to infinite है तो आप कोई भी मान ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, कहीं से भी उठा सकते हो, क्योंकि आपके पास अनंत मान है, कहीं कोई टेंशन आना नहीं कि यहां पर नहीं है तो कैसे होगा। आप समान घात लेने के लिए चेक कीजिएगा, या तो इधर का समान घात लीजिए या इधर का समान घात लीजिए। यदि इधर का समान घात लेना है तो मुझे यहां पर एन के जगह एन माइनस टू बिठाना होगा इसमें, समझिए बात को। यदि यहां पर x को देख करके x power n minus two का समान घात लाना है तो मैं x power n minus two यहां पर पुट करूंगा सब जगह।
यदि मुझे x पावर n देखकर x पावर n यहां पर लाना है तो n के जगह क्या रखूं, n के जगह क्या रखूं कि मुझे n minus x n minus two x power n मिले। क्या बोला, इस x power n minus two में n के जगह में क्या बिठाएं कि हमको x पावर n मिले। तो यहां पर रखो n प्लस टू, n के जगह n प्लस टू रखो, क्या मिलेगा आपको, x पावर n मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो आपके ऊपर है, आप इसको इक्वल करना चाहते हो या इसके थ्रू इसको इक्वल करना चाहते हो, आपके ऊपर है आप किसको इक्वल करना चाहते हो। बाद में सब वही आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। आइए प्यारे बच्चों देखते हैं क्या बोला मैं। x के, चलिए यही समझना है मेन, इसी में कंफ्यूज होते हैं बच्चे। एक्स के समान घात के गुणांकों को शून्य के बराबर रखने पर बच्चों a n, a n plus two इस टाइप में जो आता है इसको हम कहते हैं पुनरावृत्ति संबंध, रिकरेंस रिलेशन। समझ में आ रहा है, पुनरावृत्ति संबंध कहते हैं। तो मैंने क्या किया, ध्यान दो, यहां पर अलग से मैं रफली यहां पर बनाता हूं आपको समझाने के लिए। मैंने इसको बराबर करने के लिए क्या रख दिया, n के जगह n प्लस वन रख दिया, सॉरी टू रख दिया, तो a n प्लस टू बन गया। यहां पर रखूंगा तो ये n प्लस टू बन गया, यहां पर रखूंगा तो n प्लस वन हो गया, और यहां पर x पावर n आ गया। ये देखो यहां पर x पावर n, यानी मैंने n इज इक्वल क्या रख दिया, n प्लस टू। इसको ध्यान रखना प्यारे बच्चों, रब का या एग्जाम में लिखने की जरूरत नहीं इसको, मैं इस प्रकार दिखा देता हूं आपको। ये देखो बराबर आया कि नहीं आया, x पावर n बिठाया कि नहीं बिठाया। अब इसका गुणांक क्या होने वाला है, देखिए इसका गुणांक इसी से मैं निकाला हूं, तो two a n plus two, n plus two, n plus one minus a n n minus one is equal कितना हो गया, जीरो। बच्चों ये समझ में आया कि नहीं आया, जल्दी बताइए।
जल्दी लिखिए प्यारे बच्चों, और समझाऊंगा फिर। ये समझ में आया कि यही समझ गया है तो पूरा बन गया प्यारे बच्चों। फ्रोबेनियस आगे हम पढ़ेंगे, ये तो फ्रोबेनियस नहीं है, इसको हम सिंपल से कर रहे हैं, पूरा इसी के बेस पर रहेगा। कभी-कभी ऐसा लगता है कि अरे ये वैल्यू कहां से आ जाएगा, कैसे आएगा। भाई n is equal zero to infinite है तो कहीं से भी कोई भी वैल्यू को समान कर सकते हो, कहीं कोई प्रॉब्लम आने वाला नहीं है प्यारे बच्चों, याद रखिएगा। एक बार और अच्छे से वीडियो को देखिएगा, समझ में आएगा। ये समझ में आया? मैंने लिया बराबर करने के लिए n के जगह में n प्लस टू बिठाया। हो सकता है कि आप इसको इसके बराबर करने के लिए रखोगे तो n के जगह क्या लिखना होगा, यहां पर n माइनस टू करना होगा। कर सकते हो, n के जगह n माइनस टू भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है। आइए अब आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों। तो हमें मिला two n plus two n plus one n plus two is equal a n n minus one. तो हम रिकरेंस रिलेशन प्राप्त कर लिए, n plus two is equal यहां पर कितना आएगा, a n n minus one upon two n plus one और एन प्लस टू। ये समीकरण नंबर तीन है प्यारे बच्चों। ये इसको हम कहते हैं रिकरेंस रिलेशन, और हमारे शब्दों में हम कहेंगे इसको मान निकालने का मशीन। क्या कहेंगे भाई? A zero, A one, A two, A three, A four, A five, A five जितना निकालना है निकाल लो। ये आपने मशीन फिट कर दिया है प्यारे बच्चों। गुणांक निकालने का मशीन है ये। A naught, A one, A two, A three, A four सब निकालिए। यहां है ना, डालते जाओ निकलते जाएगा, डालते जाओ निकलते जाएगा। जैसे है ना आप आटा चक्की जाते हो, है ना, धान कुटाई करने जाते हो, है ना, चावल निकलवाने, तो क्या होता है, इधर से है ना पेडी धान को डालते जाओ, दूसरे साइड से है ना राइस चावल निकलते जाएगा। तो यही सिस्टम है, इसीलिए मैंने इसको क्या कह दिया, मशीन का नाम दे दिया प्यारे बच्चों। ये इस ढंग से आपको काम करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सेकंड प्यारे बच्चों, हम्म, रुको, तो कुछ गड़बड़ किया है क्या हम लोग? ओ हो हो हो, मैंने तो गड़बड़ यहां लिख दिया, एन माइनस टू तो लिखना भूल गया बेटा, सॉरी सॉरी सॉरी, यहां पर एन माइनस टू लिखना भूल गया हूं मैं। ओके, तो यहां पर और आएगा भाई एन माइनस टू, उसी को देखकर लिख लिया मैं, कोई बात नहीं। ये यहां एन माइनस टू है ना, जो रहेगा तो लिखना ही पड़ेगा भाई। तो हमारे पास एन माइनस टू आएगा। अब एक चीज ध्यान दो, यहां पर स्टार्ट कहां से होगा, n is equal one, n is equal one रखिएगा, n is equal यहां पर टू रखिएगा, तो n is equal one तो सफल नहीं हुआ, लेकिन n is equal to से सफल हो जाएंगे। कैसे? यहां पर देखिए, सबसे पहले हम वन रखेंगे तो वन माइनस वन जीरो आया। ध्यान देना, हम समीकरण तीन में जीरो के लिए तो नहीं आएगा, ठीक है ना। समीकरण तीन में क्या करते हैं प्यारे बच्चों, n is equal one two three dash dash वहां रखते जाते हैं। चलिए चेक करते हैं। सबसे पहले हमने यहां पर रखा वन, तो वन रखा तो थ्री हुआ। एक, एक काम करें, इस बार बार लिखना पड़ेगा तो उससे अच्छा एक बार लिख ही देते हैं भाई इधर, वो बेस्ट रहेगा आपके लिए। हमारे पास क्या है यहाँ, ए एन प्लस टू है, इधर कितना है, ए एन है, यही है ना। हाँ चलो रखो, पहले रखे वन थ्री, ये कितना हो गया भाई, वन माइनस वन, ये भी ए थ्री कितना हो गया, one minus one, one minus two, ये पूरा समझिए two one plus one, one plus two कितना आ गया, सॉरी वन रखे हो ना, तो ये पूरा इसके कारण जीरो आ गया, ए थ्री आपको जीरो मिला। अब रखो टू ए फोर, टू रखिएगा तो टू रखिएगा तो भी जीरो आ रहा है। देखो तो ये टू रखोगे तो क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। Two minus one, two minus two, zero, सीधा लिख देता हूं। आप चलिए ए फाइव रखते हैं, मैंने फाइव मीन्स थ्री रखते हैं, थ्री रखिएगा तो ए फाइव कितना आएगा, ये देखो three minus one, three minus one, three minus two, two, three plus one, three plus two, और ये आ गया कितना, ए थ्री। बच्चों जब ए थ्री जीरो है ऑलरेडी ऊपर में देखो ए थ्री जीरो है तो ए फाइव जीरो होगा, और इसके बाद आएगा ए फोर तो ए सिक्स भी जीरो आएगा। यानी समझिए आपके पास इधर ये पूरा जीरो आ रहा है, ठीक है ना। क्या आ रहा है भाई? जीरो आ रहा है। कौन कौन जीरो आ रहा है, कहां से शुरुआत हुआ? ए थ्री है ना, ए थ्री से शुरुआत हुआ है। ये देखो ए थ्री, इसके बाद क्या है ए फोर, ए फाइव, ये सब पूरा आपको जीरो मिल रहा है। ठीक है प्यारे बच्चों, बस इसी ढंग से आपको काम करना है, ठीक है ना। अच्छा जीरो के लिए तो हमने निकाला नहीं, ए जीरो निकालना, टू के लिए निकालना पड़ेगा, सॉरी सॉरी मैं गड़बड़ कर दिया हूं यहां पर। एक काम करिए, ये पूरा निकल गया, एन इज इक्वल जीरो के लिए रखो, इसको भी तो निकालना है, इसको भी भूल गया हम लोग। ए जीरो, जीरो से स्टार्ट करेंगे ना, यहां पर लिख देना बच्चों, जीरो से स्टार्ट करना है, मैं इसको छोड़ दिया था जीरो से, तो ए टू आएगा, zero minus one, zero minus two, आपके पास आया two zero plus one, zero plus two, और ये आ गया ए जीरो। तो ए टू इज इक्वल क्या मिला, माइनस माइनस प्लस हो गया टू अपान, यह हो गया फोर ए नॉट, तो ये जाएगा A two is equal one by two A zero, बाकी सब जीरो आएगा इसको छोड़कर। अब हम क्या करेंगे, समीकरण एक में A two, A three, A four comma रखने पर सबसे पहले आओ y is equal A zero A one X, इसके बाद ए टू का मान, बाकी सब क्या आएगा। तो हमारे पास जो फलन आया, ये देखिए ये समीकरण आया, ए नॉट निकाल दो तो वन प्लस कितना आया, दो फैमिली है इसमें, और ये हो गया ए वन एक्स। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हो, ठीक है बच्चों।